और कैसे आप लोग मुझे लगता है सभी लोग अच्छे होंगे तो हम लोग बात करते हैं अपने क्लास 10 का हम लोग एक्ससाइज 1.1 पर रहे थे उसमें तीन कोश्चन में पिछली क्लास में बताया था आज ये चौथा कोश्चन है तो चौथा कोश्चन को हल करने के लिए 3M या 3M प्लस 1 के रूप का होता है मतलब हम लोग किसी भी धनात्मा कुडांक M के लिए जाद करते हैं तो 3M या 3M प्लस 1 के रूप का आता है तो सबसे पहले इस question को हम लोग करते कैसे हैं जैसे हम लोग करते थे माना A1 धनात्मक पुढांक है माना A1 धनात्मक पुढांक है यहाँ पर B बराबर क्या मनेंगे इसके according देख सकते हैं तो 3 ले लेते हैं हम लोग तो B की value 3 आई है अब B की value 3 ले लिए तो हम लोग क्या करेंगी Euclid विभाजन प्रमाइका से Euclid विभाजन प्रमाइका से अब यह Euclid विभाजन प्रमाइका क्या होती है A बराबर B Q प्लस R जहां R बराबर क्या होता है हमारा या तो 0 के बराबर होता है या तो 0 से बड़ा होता है लेकिन B हमेशा बड़ा होता है अब यहाँ पर B की value हमने 3 मानी तो A बराबर 3Q प्लस R जब हमको पता चल गया B का मान 3 है तो कहता है B बड़ा है तो B से छोटी संख्या हमारी R की value हो सकती है तो R की value या R के संभभ मान क्या क्या हो सकते है या तो 0 से होगा क्योंकि 0 से बड़ी होती है आप तो 0 के बराबर होती है 0 होगी 1 होगी 2 होगी इसके इलावा कोई भी ऐसे संख्या नहीं होगी जो B बराबर 3 के लिए हो सकते R की मान तो हम लोग का हो गया भाईया ये संभभ में आ गया तो भाईया इसके बाद हम लोग क्या करते थे A के संभभ मान निकाल लेते क्या निकालते थे संभभ मान निकालते थे तो A के संभभ मान क्या क्या हो सकते भाईया A के संभभ मान हम आ रहे हो सकते है 3Q होगा 3Q होगा 3Q प्लस 1 होगा तथा 3Q प्लस टू होगा हो के रूक का हो सकता है इसके बाद हम लोग क्या करते है कि हम लोग केस alors देखते हैं हम लोग की पहली condition क्या कहती है कहती है कि किसी भी धनात्मक पुडांग का वर्ग मतलब हमको यहां पर जो एक ही वैल्यू मिली ये मिली ये मिली ये मिली और इसका वर्ग करके देखना है क्या ये 3M या 3M प्लस 1 के रूप का है तो हम लोग देखते हैं कि 3 A बराबर क्या होता है A बराबर 3Q होता है तो हमको वर्ग करना है तो वर्ग करने अब वर्ग करने फिर क्या होता है वर्ग जब हम करते हैं तो हम लोग का यहां पर A स्क्वाइर हो जाएगा बराबर 3Q स्क्वाइर हो जाएगा 3Q का square हो जाएगा, इसके बाद A square को ऐसे रहन देजे, यहाँ पर 3 का square नो होता है, और Q square को Q square लिए, अच्छा, इसको हम थोड़ा सब तोड़ ले, हम लोग A square तो कुछ नहीं कर सकते, लेकिन इसको 3 into something लिख सकते हैं, व्यूंकि 3 तरिकाई क्या होता है, नो होता है, 3Q square, ठी चलिए, जब यह हो गया, तो इसको हम देखते हैं, कि हमारा यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, इसको हम M लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, तो हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं, कि A square बराबर क्या लिख देंगे, 3 into अगर M लिख दें, जहां हम लोग का M का मान क्या हो सकता है, m का मान 3q square हो सकता है तो हम लोग कह सकते हैं कि ये 3m के रूप का होगा क्या है एक आव वर्ग करने पर ये 3m के रूप का आ गया यदि ये case first में हो गया और देखते हैं case second क्या कहता है हम लोग का case second क्या होता है case second case कहता है कि हम लोग का क्या हो सकता है 3q प्लस 1 हो सकता है a बराबर 3q प्लस 1 वर्ग करने पर अब जब वर्ग करेंगे तो क्या होगा हम लोग का a square आ जाएगा यहां 3q प्लस 1 का whole square है लिता है a प्लस b का whole square क्या हो सकता है a प्लस b का a square plus b square plus 2ab होता है तो यहां पर भी हम लोग तोड़ देते हैं क्या होता है 3q का whole square plus 1 का square plus 3q यहां पर पहले 2ab लिको टू इंटू 3q प्लस 1 अब यहां देखिए 3 का square नौ होता है q square लिख देएंगे plus 1 का square लिख देएंगे 1 का square लिख देएंगे 1 का square लिख देएंगे यहां पर देखिए तीन दूनी छे और q लिख देते हैं अब देखिए हम लोग थोड़ा सा इसमें खेल खेल ले हैं कि 1 को किनारे भीज देते हैं 9q² प्लस 6q प्लस 1 अगर हम लोग ऐसे भी फॉर्मुला लिख सकते हैं अब आप लोग के मन में आ रहा होगा क्यों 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 नहीं कॉमन लिए हैं कुश्चन बन रहा है अच्छा यहां पर अगर मैं q common ले लेता हैं तो यहां पर हम लोग एक step ना लिख पाते हैं क्या नहीं लिख पाते हैं कि 3m प्लस 1 सीधा सीधा लिख देते हैं तो यहां पर जहां हम लोग कह सकते हैं जहां क्या है M बराबर हम लोग का क्या है? 3Q square plus 2Q अच्छा ये हम लोग common ले लेते तो क्या लिखते? अच्छा यहां common ले लेते तो यहां देखिए कि यहां पर क्या है? Q common हो गया ठीक है? यहां पर Q common हो गया तो भी कोई फर्ग पढ़ने वाला नहीं यहाँ पर Q बाहर निकाल लिजे 3Q प्लस 1 ऐसे भी लिख सकते हैं तो आप लोग की मर्जी आप लोग चाहे जैसा लिखिए तो पहला चीज क्या आया जब हमने condition first देखी तो हम लोग को 3Q का रूप का बन सकता था जब हमने 3Q के लिए चेक किया तो वो 3M के रूप का आया दूसरी condition जब हमने 3M प्लस 1 के लिए चेक किया तो हम लोग का 3M प्लस 1 के रूप का आया अब तीसरी condition के लिए इसको मिटार देते हैं हम लोग केस 3 क्या कहता है A बनाबर 3Q प्लस 2 इसको लिए चेक करो वर्ग करने पर वर्ग करने पर दोनों पच्चों में क्या करेंगे वर्ग कर देंगे तो क्या होगा A स्कोईर आ जाएगा 3Q प्लस 2 का फोल स्कोईर फिर से क्या करेंगे हम लोग A प्लस B का फोल स्कोईर का फर्मुल लगाएंगे A स्कोईर प्लस 2ab प्लस b squared यहाँ पर इस तरह लिख दीजे आपकी मन करे लिखिए नहीं लिखना ना लिखिए ठीक है देखिए यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर a square मतलब 3q का square प्लस b square यह 2ab लिख दीजे 2 into 3q into 2 plus b square मतलब 2 का square यहाँ देखिए 3 तरिकाई 9q square 3 दुनी 6q यहाँ देखिए यहाँ देखिए 3 दुनी 6 6 दुनी 12 12q plus 2 दुनी 4 अब देखिए हम लोग क्या करते हैं थोड़ा सा game खेलते हैं क्या करेंगे game खेलेंगे देखिए यहाँ पर क्या करते हैं पूरे में 3 common नहीं मिलना, तो इसको क्या करते हैं थोड़ा सा खेल खेलते हैं खेल क्या है इसको हम लोग 3 प्लस 1 लिखते हैं इसका मतलब फाइदा क्या हुगा? फाइदा कुछ नहीं हुगा, यहाँ पर पूरे में 3 मिल गया तो 3 मिल गया, 3 बाहर ले लिए बचा क्या यहां पर? बचा कुछ नहीं, यहां पर 3 बज गया, Q स्क्वाइर बज गया प्लस बज गया, 3 चौफ 12 Q बज गया प्लस, यह वाला बाहर जा चुका है तो 1 बज गया और प्लस 1, क्योंकि ब्रैकेट इधर क्यों लगए? क्योंकि इन तीनों में common लिया जा रहा था 1 में कोई मतलब नहीं था तो हम लोग का finally आया क्या? हम लोग का finally आया क्या? यह देखिए finally हम लोग का आया क्या है यहां पर? देखिए यहां पर क्या किये है कि हम लोग 3 common लिये हैं यहाँ पर इसको पूरे को हम क्या मान लेते हैं M मान लेते हैं और यहाँ पर plus 1 कर लेते हैं हमने जहां M क्या माना है भाईया यहाँ देखिए M बराबर क्या माना हमने माना 3 Q square 3 Q square plus 4 Q plus 7 यह आप लोग का क्या माना M मान लिया जिससे हम लोग को सिद्ध हो गया कि हम लोग क्या लिखते हैं कि 3M प्लस 1 के रूप का है एक लाइन हमको लिखना है आप लोग इसको नोट करिए एक लाइन और लिख देते हैं इसके बाद लिखेंगे अता किसी भी किसी भी धनातमक पुडांक का वर्ग 3M या 3M प्लस 1 के रूप का होता है रूप का होता है अता किसी भी धनातमक पुडांक का वर्ग 3M या 3M प्लस 1 के रूप का होता है यहाँ पर सित्न कर दिये कि हम लोग का क्या होता है 3M तथा 3M प्लस 1 के रूप का होता यै पहली कंडिशन में का है 3M के रूप का है दूसरी condition में 3M plus 1 की रूप का आई फिर तीसरी condition जब किये फिर से हम लोग का क्या आया 3M plus 1 की रूप का आया यह देखिए यहाँ पर इसको क्या है? अलग है 3M plus 1 की रूप का आया उमीद करते हैं आप सभी को समझ में आ गया होगा पहली condition हम लोग की क्या थी यह थी, दूसरी condition हमने यह दिखी है यहाँ निकाली तीसरी condition यहाँ से लेकिए यहाँ तक हम लेकिए तो उमीद करते हैं सभी को समझ में आ गया होगा तो चलिए आते हैं हम लोग जल्दी से 19% पेसको मिटार के कुश्चन नमबर पांच और आकरी कहता है दर्साईय की कि किसी भी धनात्मक पुढांक का घन यहाँ पर घन होगा 9M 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 प्लस 1 9M प्लस 8 की रूप का होता है अब क्या करना है हमको यूकलिड विभाजन प्रमाइका का प्रयोग करके यूकलिड विभाजन प्रमाइका का प्रयोग करके प्रमाइका का प्रयोग करके दर्सान है कि कोई भी धनात्मक पुढांक का वर्ग कोई भी धनात्मक पुढांक का घन 9M, 9M प्लस 1 तथा 9M प्लस 8 के रूप का होता है यह हमारा कोश्चन है उमीद करते हैं कोश्चन आप लोग को सौंज में आ रहा होगा कि हमको कोई भी धनात्मक पुढांक का घन करना है जैसे हम लोग वर्ग किये थे उसी तरह हम लोग घन करना है और हमको 9M, 9M प्लस 1 तथा 9M प्लस 8 के रूप का दिखाना है तो थोड़ा यह कोश्चन बहुत अच्छे सा ध्यान दिजेगा यहाँ पर हम लोग थोड़ा सट दिमाग लगाएंगे और वो दिमाग आप लोग लिए बहुत ही आवश्चक होगा जैसे आप लोग पहला लाइन जानते हैं कि पहली लाइन हम लोग लिखते हैं माना एक धनात्मक पुढांक है एक धनात्मक पुढांक है इसके बाद यहां पर जो बोलने वाले हैं सबसे भ्यानक चीज़ बोलने वाले हैं B की वैल्यू हम लोग क्या ले यदी हम लोग B की वैल्यू 9 लेते हैं तो R का मान भी 9 आएगा मतब 0 से लेके 8 तक आएगा तो 9 मान रखें को चेक करना पड़ेगा क्या द्ऽण सोच सकते हैं मतब कितना कठें हो सकता है कि आप Лोग सोच सकते हैं बिलकुल तो हम लोग थोड़ा सथ दिमाग लगाते जदी हम लोग चाहें तो नाइन की जगह ना लेके हम Celia लोग इसको ठीह ले सकते हैं क्यूकि हमने किसी संत्वाइख धन करना है तो वो क्या आएगी जैसे नौ करेंगी तो नौ नौ आइक यासी गोणे दोस्तों तो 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 आप लोग यहां जम माने बी की वेल्यू तब थोड़ा सा दिमाग लगा के अपना कैलकुलेशन करने से इसे बचा सकते हें यदि आप लुग नाइन माल लेते हैं कोई किसी प्रकार की गल्ती नहींहीं होगी बस थोड़ा सा यह होगा की कोश्ट्जिन जो है लेंडी हो जाएगा लंबा हो जाए गासे बचने के लिए हम लोग B की वेल्यों क्या मान लेते हैं B की value हम लोग मान लेते हैं, कि हम लोग कब 3 हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, Euclid विभाजन प्रमाइका से, अब प्रमाइका क्या होती है, आप लोग को पता है ना, प्रमाइका से, होती है भईया, A बराबर BQ प्लस R होती है, जहां R क्या होता है, होता है R बराबर, हमारा R क्या होता है, 0 से बड़ा या बराबर, लेकिन B हमेशा बड़ा, तो हमारा A बराबर क्या होता है, यहाँ पर 3Q प्लस R कर लेंगे, अब हमको जब जैसे ही पता चला कि हमारा b की value 3 है तो हम लोग कह सकते हैं कि r बरावर हमारा 0 हो सकता है एक हो सकता है दो हो सकता है यह r के संभव मान हो सकते हैं जब r के संभव मान हो सकते हैं तो हमारा a के भी संभव मान हो सकते हैं के संभवमान भी हो सकते हैं तो एक के संभवमान हम लोग के क्या क्या हो सकते हैं यहाँ पर देखेंगे जब हम लोग का zero रखेंगे three q जब हम लोग क्या रखेंगे one रखेंगे तो one हो जाएगा तथा three q plus two कुके रूप का हो सकता है अब इस रूप का हो सकता है तो भाया केस फर्स्ट हमारा क्या कहता है केस फर्स्ट हम लोग का कहता है कि हम लोग इसका घं कर दें पहली वाली संक्या का हम लोग क्या किये यह बराबर क्या था ठीक यूप था इसका क्या था घं करने पर क्या करने पर घन करने पर घन मतलब क्यूब करने पर अब क्यूब करें तो एक क्यूब आ गया इधर 3 क्यूब का whole क्यूब आ गया यहाँ पर देखिए इसके बाद इसका 3 का क्यूब करेंगे तो 3 तरीक का इसका 9 9 तरीक 27 होता है तो हम लोग यहाँ पर 27 Q square लिख सकते हैं तो हम लोग क्या लिख देंगे इसको हम लोग 9 तरीक 27 होता है और यहाँ पर Q square लिख दें तो हम लोग का फायदा क्या हुआ 9 M लिख सकते हैं क्योंकि पिछला question हमने कराया है तो हम लोग का जहां M की value क्या हो जाएगी जहां M बराबर हम लोग का हो जाएगा 3 Q square हमारा काम बनना चाहिए तो हम की value क्या है उससे मतलब नहीं है ठीक है M की value क्या है उससे हमको मतलब नहीं है बस हमको यह याद होना चाहिए कि 9 और M आए हमको concentration होना चाहिए यह पूरा दिमाग का एक-एक चीज यहीं होना चाहिए कि हम 9 M कैसे लाए या 9 M लाए या 9 M प्लस 1 लाए या 9 M प्लस 8 लाए तो case first हम लोग को हो गया हम लोग case second देखते हैं तो case second क्या कहता है हम लोग का case second हम लोग का कहता है कि हम लोग 9m प्लस 1 के लिए चेक कर लिए ठीक है 3q प्लस 1 के लिए चेक कर लिए तो a बराबर 3q प्लस 1 तो हम लोग क्या करेंगे घन करने पर क्या करने पर घन करने पर जब हमने घन किया तो हमने क्या देखा कि हम लोग क्या लिख सकते हैं A cube लिख सकते हैं, यहां पर 3Q plus 1 का whole cube लिख सकते हैं, अब बच्पन में हमने पढ़ा था A plus B का whole cube, क्या? A plus B का whole cube, क्या पढ़ा था? A cube plus 3AB, bracket में A plus B, और plus B cube, यह पढ़ा था? बिलकुल पढ़ा था, अब इसका प्रयोग फिर से करते हैं हम लोग, हम लोग कहते हैं कि यहां पर क्या हो जाएगा? हम लोग का हो जाएगा, इसका cube, 3Q का cube, plus यहां पर देखिए 3 into 3 cube into 1, ठीक है? फिर bracket में 3Q plus 1, इसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे? प्लस 1 का cube, ठीक है? चलिए, इसके बाद क्या होता है? कि हम लोग यहां पर थोड़ा सा change करते हैं, हम लोग क्या कर देते हैं? यहां पर 3 का cube लिखते हैं, 27 Q cube, ठीक है? चलिए, इसके बाद 3, 3, 9 हो गया, तो 2 काम कर रहे हैं, 3, 3, 9 plus इसमें गुणा कर रहे हैं, तो यहां पर 3, 3, 9, 9, 27, 27 Q square, क्योंकि Q into Q, Q square, प्लस, यहां पर देखिए, यहां पर एक में गुणा करेंगे, तो यहां पर 9 Q square ही आएगा, ठीक है? सोरी, square नहीं आएगा, 9 Q आएगा, प्लस 1 लिखतेंगे, सभी को दिख रहा हैं, उमीद है, सभी को दिख रहा होगा, तो चलिए, आगे हम लोग करते हैं, उपर थोड़ा सा कर लेते हैं, ठीक है, यहां से हम लोग उपर करेंगे, ध्यान से देखिएगा, यहां पर तीनों में कुछ ना कुछ common मिलना है, हम लोग को लेना क्या, हम लोग 9 common ले लेते हैं, 9 common ले लेते हैं, बचा क्या, यहां पर 9, 27, 3 Q आज अब देखिए यहाँ पर अंदर क्या बच रहा है क्या सब्सक्राइबर अपकि रहा है क्यों पर alis 9 की जरुवत है यहाँ पर क्यूं हम करेंगे क्या कोई काम का नहीं हम लोग छोड़ देते हैं हम लोग लिख देते हैं यहां पर 9m प्लस 1 जहां m बराबर क्या होता है जहां m बराबर हम लोग का क्या होता है 3q square प्लस 3q 3q cube 3q square प्लस cube यह होता है m का मान तो यह आप लोग का आ गया case 3 क्या कहता है case 3 के लिए हम question मिटार देते हैं और करते है case 3 है a बराबर 3q प्लस 2 फिर से देखिंग यहां पर घं करने पर हम लोग क्या करते हैं घं करने पर तो हम लोग का क्या आता है हम लोग कुछ नहीं करते हैं a cube लिख देते हैं यहां पर 3q plus 2 का whole cube लिखते हैं यहां पर देखिए यहां पर formula की use करते हैं तो formula क्या होता है a plus b का whole cube का यहां पर दिखा देते हैं आप लोग को a cube plus 3ab bracket में a plus b और यहां पर क्या होता है plus b square यहां पर direct formula लिखा गया है तो यहां पर देखिए a cube 3q का cube ठीक है 3q का cube प्लस यहां पर 2 का cube यहां पर देखिए आसे 3 into यहां पर 3q plus 2 into 2 bracket में 3q plus 2 और यहां पर plus 2 square ठीक है इसके पाल हम लोग क्या करते हैं कि इसका formula लिखते हैं तो यहां पर 9 यहां पर q q sorry यहां देखिए तीन तरीकाइद नौ नौ तिक 27 q cube यहां देखिए तीन दुनी तीन तरीकाइद नौ नौ दिनी अठारा अठारा का गुणा हम लोग किस में करेंगे अठारा का गुणा हम लोग 3 में करते हैं तो अठारा दुनी 36 अठारा त्रिया 54 ठीक है चाववण ठीक है चलिए यहां पर क्या करतेते हैं तो यहां पर 2 का क्यूब होगा तो यहां पर 2 का क्यूब क्या होता है 8 होता है तो हम लोग क्या करते हैं इन तीनों में कॉमन लेते हैं 9 ठीक है 9 बाहर निकाली है तो ये 3 नो नीच्छ है बचा तो 9 चौक 36, 9 बचालीं, 9 चौक 54, सीधा-सीधा ठीक है? यहाँ देखिए, यहाँ पर 9 चौक 36, ठीक है? सीधा-सीधा फिर यहाँ पर Q बजगया? यहाँ पर के 8 हो गया अब फिर से देखिए यहाँ पर क्या हुगा यहाँ पर M हो गया प्लस 8 हो गया और यहाँ पर हमने क्या माना जहां M बराबर क्या माना 3Q स्क्वाइर सॉरी 3Q Q प्लस 6Q स्क्वाइर प्लस 4Q आया यह क्या आया M बराबर आ गया ठीक है इसी के साथ हम लोग को समझ में आ गया कि हम लोग का क्या होता है हम लोग कह सकते हैं अता किसी भी किसी भी धनात्मक पुलांक का घन क्या लिख सकते हैं 3M स्वरी 9M कॉमा 9M प्लस 1 तथा 9M प्लस 8 के रूप का होता है 9M 9M प्लस 1 9M प्लस 8 के रूप का होता है इसी से आप लोग का कुश्चन नंबर 2 कम्प्लीट हो जाता है उमीद करते हैं आप लोग को सभी चीज अच्छे से समझ में आती होंगी और मैं एक एक चीज एक एक वर्ड बहुत अच्छे से किलियर से समझाता हूँ जिससे की बहुत अच्छे से आप लोग को समझ में आएं तो इसी के साथ अपनी वीडियो को समाप करते हैं तो मिलते हैं नेस्ट वीडियो में आप लोग की एकसरसाइज 1.1 कम्प्लीट तो नेस्ट क्लास नेस्ट टॉपिक तो मिलते हैं नेस्ट क्लास में बाई बाई सबी को